आज हम बात करेंगे आप इग्नू के असाइनमेंट का आंसर बिल्कुल फ्री में कैसे और कहां से प्राप्त कर सकते हैं। चार ऐसे तरीके मैं आपको बताने वाला हूं जहां से आप इग्नू के असाइनमेंट का आंसर बिल्कुल फ्री में प्राप्त कर सकते हैं। तो इसके बारे में जानने के लिए वीडियो को पूरा देखिए और इग्नू से रिलेटेड सभी अपडेट और नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि नए वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए शुरू करते हैं। पहले बात करते हैं कि इग्नू आपको क्या कहता है कि आपको असाइनमेंट का जो आंसर है वो कैसे और कहां से निकालना चाहिए। तो इसके रिगार्डिंग इग्नू आपको ये कहता है कि जो आपको स्टडी मटेरियल यानी कि जो किताबें आपको दिया जाता है, पहले आपको किताब को अच्छे से पढ़ना होगा। जो भी आपका बुक है इसको आप अच्छे से स्टडी कीजिए और इसको पढ़ने के बाद जो असाइनमेंट में आपसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं इसका आंसर आपको बुक में से ही ढूंढ करके अपने शब्दों में लिखना होता है। यहाँ पर जो आपको बुक में दिया जाता है सेम टू सेम आपको नहीं लिखना होता है, बल्कि इसको पढ़ने के बाद जो आपको समझ में आता है उसका आंसर आपको फिर अपने शब्दों में बताना होता है। तो इग्नू आपको यही कहता है और सबसे बेस्ट तरीका यही है। ऐसे में आपको ज़्यादा अच्छे नंबर दिए जाते हैं और इसमें कोई गलती की गुंजाइश भी नहीं रहती है। अगर आपके पास स्टडी मटेरियल नहीं है तो आप यहाँ से स्टडी मटेरियल को यानी कि ई ज्ञान कोश Website से किताबों को पीडीएफ फॉर्मेट में Download कर सकते हैं। और अब बात करते हैं कि जो दूसरा तरीका है उसके माध्यम से आप कैसे असाइनमेंट का आंसर बिल्कुल फ्री में प्राप्त कर सकते हैं। तो मैं आपको एक एग्जाम्पल देता हूँ। यहाँ पर एक सब्जेक्ट है E H I zero one और इसमें जो क्वेश्चन पूछे गए इसका आंसर आप कैसे निकाल सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर एक क्वेश्चन है, अनौद्योगिकरण से आप क्या समझते हैं। तो इस चीज को आप सेम टू सेम यानी कि यहाँ पर ये जो आपसे पूछा गया इसको आप सेम टू सेम गूगल पर सर्च कीजिए। इसको आप सर्च करेंगे तो ऐसे बहुत से वेबसाइट है जिन्होंने इसके बारे में कुछ ना कुछ बता रखा होगा। जैसे कि यहाँ पर ये फर्स्ट वेबसाइट है, इस पर आप क्लिक करेंगे तो जो आपका क्वेश्चन है उसका आंसर आपको यहाँ पर बिल्कुल ही फ्री में मिल जाएगा। तो इसको आप लिख सकते हैं। ऐसे ही यहाँ पर आप एक और क्वेश्चन देख सकते हैं, सविनय अवज्ञा आंदोलन के विभिन्न चरणों का वर्णन कीजिए। इसको भी आप गूगल पर सेम टू सेम सर्च कीजिए तो ऐसे बहुत सारे वेबसाइट है जो इसका आंसर आपको बिल्कुल ही फ्री में प्रोवाइड करा देंगे। इस पर आप क्लिक करेंगे तो इसके बारे में पूरा आर्टिकल ओपन हो जाएगा। तो इसको आप अच्छे से पढ़ सकते हैं और जो असाइनमेंट का आंसर है वो आप लिख सकते हैं। ऐसे ही आप एक और क्वेश्चन देख सकते हैं, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के कारणों की व्याख्या कीजिए और इसको भी आप गूगल पर सेम टू सेम सर्च कीजिए तो ऐसे बहुत सारे आर्टिकल आ जाएंगे जिनको आप पढ़ सकते हैं। और यहाँ पर क्लिक करेंगे तो जो आर्टिकल है वो पूरा डिटेल में ओपन हो जाएगा। तो इसको आप पढ़ लीजिए और फिर आप असाइनमेंट का आंसर लिख सकते हैं। यहाँ पर जो आर्टिकल रहता है इसमें बहुत सारा लिखा हुआ रहता है, तो इसको आप पढ़ेंगे तो जितना भी वर्ड लिमिट असाइनमेंट में आपको बताया गया है वो आपका आसानी से कंप्लीट हो जाएगा। और तीसरा जो तरीका है इसमें भी आप इग्नू का असाइनमेंट बिल्कुल फ्री में प्राप्त कर सकते हैं। उसके लिए आपको क्या करना है, यूट्यूब को ओपन करना है और जो भी आपका सब्जेक्ट कोड है वो आप डाल करके सर्च करेंगे तो ऐसे बहुत सारे वीडियो आ जाएंगे जिसमें आपको उस सब्जेक्ट का जो असाइनमेंट का आंसर है वो आपको दिखाए जाते हैं, तो उसको आप देख सकते हैं या फिर स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और फिर आप असाइनमेंट का आंसर लिख सकते हैं। यहाँ पर आपको बहुत सारे वीडियो मिल जाएंगे, जो भी सब्जेक्ट आप सर्च करेंगे जिसमें आपको उस सब्जेक्ट का असाइनमेंट का आंसर बताया जाता है, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। और जो चौथा तरीका इसमें क्या है कि आप गूगल पर सर्च कर सकते हैं। तो ऐसे बहुत सारे वेबसाइट है जहां पर आपको सभी सब्जेक्ट का तो नहीं लेकिन कुछ सब्जेक्ट का असाइनमेंट जो है वो बिल्कुल ही फ्री में मिल जाएगा। जैसे कि ये एक वेबसाइट है और मैं आपको पहले ही बता देता हूँ ये कोई प्रमोशनल वीडियो नहीं है। वेबसाइट का नाम है इग्नू असाइनमेंट वाला डॉट इन और यहाँ पर आप नीचे आएंगे तो कुछ ऐसे भी सब्जेक्ट है जिसका आंसर आपको फ्री में प्रोवाइड कराया जाता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो भी सब्जेक्ट आपको बताए गए हैं सभी सब्जेक्ट नहीं है और जो लेटेस्ट असाइनमेंट है उसका आंसर आपको यहाँ पर फ्री में मिल जाएगा। इसको आप इजीली Download कर सकते हैं। और इसके अलावा एक और तरीका है जहां से आप असाइनमेंट का आंसर खरीद सकते हैं। यहाँ पर फ्री में नहीं मिलता है। वेबसाइट का नाम है स्टडी बादशाह डॉट कॉम और यहाँ पर जो असाइनमेंट का आंसर है पीडीएफ फॉर्मेट में आपको सिर्फ पच्चीस रुपए में मिल जाएगा। तो यहाँ से आप इसका आंसर जो है वो खरीद भी सकते हैं और खरीदने से पहले आप इसका प्रीव्यू भी यहाँ पर देख सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं ये ओपन हो चुका है और ये रहा इसका पूरा प्रीव्यू। इस वीडियो में इतना ही। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और इग्नू से रिलेटेड सभी अपडेट इंस्टेंटली पाने के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। और साथ ही साथ आपका कोई सवाल है तो नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। मैं कोशिश करूंगा कि जल्दी से जल्दी आपके मैसेज का रिप्लाई कर सकूं।